हैलो दोस्तों मेरा नाम जैक है और मैं अफरीका के एक सहर अधिस अबावा का रहने वाला हूँ अब मैं आपको अपनी कुछ नीजी जानकारियां देता हूँ मेरी नुकरी आचे लबग 6 मेहने पहले फोरेस्ट गार्ड में लगी थी और वो पिछले पूरे 6 मेहने मुझे फोरेस्ट गार्ड की ट्रेनिंग लेने में निकल गए फोरेस्ट गार्ड की ट्रेनिंग पूरे 6 मेहनों की होती है जिसके दवरान हमें कई तरह के पेत्रे सिखाय जाते है जंगली जानबरों के हमलों से कैसे बचना है चोटी से चोटी जिगहों से बचकर कैसे निकलना है पेड़ों पे कैसे चलना है और भी कई तरह के पैत्रे हमें सिखाय जाते हैं आज मेरी ट्रेनिंग पूरी हो चुकी है और मुझे बहुत ही ज़दा खुसी हो रही है लेकिन इसी के साथ मैं थोड़ा सा दूखी भी हूँ खुसी इस बात की है कि आज मेरा बच्पन का सपना पूरा हो गया है मैं बच्पन से ही फोरिस्ट गाड बनना चाता था क्योंकि मेरा जंगलों के साथ एक अलग ही लगाव रहा है जब मैं कॉलेज में था तब ही मैं बार बार अपने दोश्टों के साथ जंगलों में घूमने के लिए जाया करता था केंपिंग किया करता था क्योंकि मेरा मानना है कि जंगलों में एक अलग ही परकार की सांती होती है जहां सेहरों की तरह परदूसर या फिर सोर सरावन ही होता चिरियों की चेचाहती हुई ववाज हमारे मन को बहुत ही सुकुन देती है यही सोचकर मैं खुश हूँ कि अब मुझे जंगलों में ही रहना है लेकिन दुखी इस बात से हूँ कि मेरी पोस्टिंग जिस जंगल में हुई है उसे भूताहा जंगल माना जाता है यहां उस जंगल के आसपास कई सारे छोटे मोटे गाउं है और वहां के लोगों का कहना है कि उस जंगल से बतक कई लोग रहस में तरीके से गाएव हो चुके है तो कई लोगों की मौत हो चुकी है जिन लोगों की मौथ हुई है, उनकी बोड़ी में खुन के एक भी बूंद पाई नहीं गए है सिर्फ उनके गले पे इनसानी दातों के निशान होते है जो साइट किसी सैतान के होंगे कुछ गावालों का कहना है, उस जंगल में बेमपाइरों का निवास है तो किसी का कहना है कि नहीं नहीं उस जंगल में खुण खार जंगली जानबरों का जुम्ड है जो इंसानों को मारता है और इंसानों को मार कर उसका खुण पी जाता है लेकिन मैं एक बात नहीं समझ पा रहा अगर कोई जंगली जानबर इंसानों को मार कर उसका खुन पी रहा होता तो उसके गले पे जंगली जानबरों के दाथ के निसान होते न ना कि किसी इंसान के इंसान खुन नहीं पी थे यकिन है उस जंगल में इसा कुछ तो है जो असाधारन है मुझे वहाँ थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा खर कल मेरी उस जंगल में पोस्टिंग है और मैं वहाँ जाने के लिए बहुत ही उत्सुक हूँ रात गुजिरी और सुबह हो गई आज में सुबह के वक्ती अपनी सारी जरूरत की सामाने एक बैग में पेकर अपने उस चोटे से कमरे में बेठा हुआ था मैं इंतिजार कर रहा था कि कब वो बन अधिकारी मेरे पास आएंगे और मुझे अपने साथ लेकर जंगल में उस जगे पर जाएंगे यहापन मुझे काम करना है तब साम के लवक चार बजे के करीब एक जीब को लेकर वो बन अधिकारी आये थे और वो मुझे आवाजे लगाते विए कहने लगे जैक आजाओ हमें चलना है फिर मैं भी आपने सुबह को लेकर जीब में आकर बैठ गया और वो बन अधिकारी भी जीब को चलाते विए जंगल की और बढ़ चले पहले तो मैं दो सेरों को पार करना पड़ा फिर कई छोटे मोटे गाउं आये हम उन्हें भी पार करते विए जंगल के अंदर की और बढ़े जा रहे थे यहां जंगल के बीच से ओकर एक कची सलक उजर रही थी और वो जीब उसी सलक पर आगे की और बढ़ता जा रहा था तब साम के लवग सारे छे बजे के करीब हम जंगल के लवग लवग घने वाले इलाके में पहुँच आये थे तब वो अफिसर जीब को रोकते वे कहने लगे उत्रो हम पहाँ चुके हैं जीब से नीच उत्रो तब मैं भी जीब से बहार निकला और तब मैंने देखा वहाँ सामने ही पहार से लगकर एक छोटा सा घर बना हुआ था और उसी घर के पास एक बड़ा सा टावर था जिसके ऊपर चड़ कर हम यहां जंगलों पे नजर रख सकते थे तब वो ओफिसर मुझे से कहने लगे चलो वो तुम्हारा क्वाटर है वो जो तुम्हें सामने घर दिख रहा है न वहीं तुम्हें रहना है तुम्हारे साथ एक फोरेश्ट गाड और भी रहेगा जो यहां पहले से ही रह रहा है वो तुम्हें यहां के बारे में सारी जानकारियां दे देगा कुछ खास जानकारियां भी जो तुम्हें साथ ट्रेनिंग के दोरान नहीं बताया गया होगा तब मैं भी चलते हुए महाँ बने चोटे से घर में पहुचे तब मैंने देखा ये चोटा सा कमरा था जो इटो से बना हुआ पक्का मकान था और हाँ, कमरे में एक वेखती जो खाना बना रहा था वहाँ हमें देखते हैं कहने लगा आई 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 सर यही है न वो नया फोरेश्ट गार जिसकी पोस्टिंग यहाँ पे हुई है तो उस ओफिसर का कहना था हाँ यही है इसे यहां के सारे तोर तरीके समझा देना और हाँ, इसे वो खास बात में बता देना मैं चलता हूँ सुरज डूबने को है और तुम तो जानते ही हो कि यहां देरा होने के बाद कितना ज़्यादा खत्रा होता है वो इतना बोलते हूँ इस कमरे से बाहर निकल गए और चलते हुए जीप के और बढ़ चले वो फिसर काफी जल्दवाजी में लग रहे थे और देखते ही देखते वो जीप लेकर जंगल के बाहर के और बढ़ चले तब वो फोरेश्ट गाट जो हाँ कमरे में पहली से ही था वो खाना बना रहा था वो मुझे कहने लगा हाई जेक, मेरा नाम सैम है और तुम अपना बैगी हाँ आखोटी में टांग सकते हो और हाँ बेट तुम कुछ देर तक वहाँ बेठो मैं खाना बना लेता हूँ उसके बाद मैं तुमसे बाते करता हूँ मैं तुम्हें या के सारे तो तरीके समझाता हूँ कुछ खास बाते भी हैं कुछ नियम है जो तुम्हें मानने है अगर तुम इस जंगल में सेफ होकर लंबे समय तक काम करना चाहते हो तो तुम्हें उन बातों और नियमों को मानना ही होगा सेम मुझे ऐसा के रहा था और मैं भी वहां कमरे में लगे उस बैट पर जाकर बैठ गया और मैं अपनी नजर कमरे में गुमा कर देखने लगा कमरे के सभी दिवारों पे, सारों दिवारों पे एक एक खिडकी बनी वी थी ये खिडकी बहुत ही बड़ी थी और सभी खिडकियों में मोटे मोटे लोहे से बने वी ग्रिल को लगाया गया था ये ग्रिल इतने मजबूत थे कि अगर इसे कटर से भी काटा जाए तो काफ़े से में लग सकता था इसे काटने में इसी के साथ इस खिलकी को पूरी तरह से बंद करने के लिए सीशे को लगाया गया था जिसे धक्का देने पे वो सीशा एक साइड हो जाता और वो खिर्की पूरी तरह से खुल जाती जैसा कि ट्रेन की खिर्कियों में लगाया गया होता है वो सीशा सफेद था जिसके आर पर हम देख सकते थे बाहर से भी मैं कोई देख सकता था इसलिए उन खिर्कियों को पूरी तरह से ढगने के लिए सबी खिर्की पे एक एक हरे रंग के परदे को लगाये गया था ताकि बाहर से में कोई देख न सके वहां कमरे के अंदर सभी जरूरत की समाने थी वहां पंखा लगा हुआ था, लैट लगी हुई थी और मैं बेट पर बेठा सोच रहा था ये सभी इलेक्रिक मशीने आखिर चलती कैसे होगी यहां बिजली की तार तो गुजरी नहीं है मैं ये बात सेम से पूछने लगा तब सेम का कहना था बाहर एक बड़ा सा सोलर पेनल लगा हुआ है जिससे ही दिन पर बैटरी चार्ज होती है और रात के बड़ हम उसका इस्तमाल लैट जिलाने में करते हैं खेर खाना बन चुका है चलो बहर चलो मैं तुम से कुछ बात ही करता हूँ तुम्हें कुछ खास बाते बताता हूँ तब मैं भी चलते वे कमरे से बाहर निकलाया और तब सैम मुझसे कहने लगा इस बड़े से टावर के उपर चड़ो हम इसके उपर चड़कर बाते करते हैं आजा एतना बोलकर वो टावर के उपर चड़ गया और मैं भी उसके पीछे पीछे टावर के उपर चढ़ा, रात के लबग साइश साथ बजे का समय था, और वहाँ पूरे जंगल में सनाटा पसरा हुआ था, आज पहली बार मुझे जंगल की इतनी सांती मेशुस हो रही थी, आसमान में चांद निकला हुआ था, इसी के साथ ज न्यूज में देखा होगा, या फिर लोगों के मुझे तो सुनाई होगा, यहां जंगल में कई लोग गायब हो चुके हैं, और कई लोगों की लास यहां जंगलों में मिली है, तब मैं दूसे कहने लगा, हाँ मैंने भी सुना है, तब सेम का कहना था, लोगों को लगता है क यहां जंगलों में इन्सानों को कोई जंगली जानवर जान से मार डालता है, वही इन्सानों को गायब कर रहा है, लेकिन असल में सच्चाय कुछ और ही है, मैंने खुद अपने आखों से देखा है, उस लाल साली बाली औरत को, वो बहुत है जदा खतरनाक है, और मुझे पूरा यकीन है, कि वही अवरत है, वही अवरत है जो यहां जंगल में इन्सानों को जान से मार डालती है, वही इन्सानों को गायब कर रही है, खैर मैं तुम्हें कुछ खास नियम और जरूरी बाते बताता हूं, तुम्हें भी पता ही होगा, कि फोरेस्ट गाड की नोकरी पूरे 24 गंटे की होती है, हमें पूरे 24 गंटे ड्यूटी करनी पड़ती है, पता नहीं, जंगल पे कब खत्रा आ जाए, कब जंगल में आग लग जाए, कब जंगल में पेडों की कटाई होना शुरू हो जाए, हमें इसी समस्याओं से निपटने के लिए, कभी कभी रात के वक्त भी जंगल में जाना पड़ता है, लेकिन मैं तुम्हें एक खास बात बता रहा हूँ, चाहे जो कुछ भी हो जाए, यहां, यहां के जंगलों में रात के 10 बज़े के बाद कभी नहीं जाना, रात के 10 बज़े के बाद हमेशा, यहां आपने कमरे में तुम्हें रहना है, मैं भी कभी रात के वक्त यहां के जंगलों में नहीं जाता, यहां रात के वक्त जंगलों में बहुत ज़दा खत्रा होता है, मैंने अपनी आखों से देखा उचुलेल को, जब मैं एक देज इसी कमरे में खिड़की के पास टेवल लगा कर बैठा हुआ था बाहर से ताजी-ताजी हवाया आ रहे थी कि तभी मैंने देखा कि मुझे कुछी दूरी पर इस कमरे से कुछी दूरी पर वो लाल साड़ी बाली औरत गुजरी थी वहाँ वो जो तुम्हें बड़ा सा पीड़ दिख रहा है न उसी पीड़ के पीछे से वो औरत गुजरी थी और मैंने देखा था उस औरत के पीछे-पीछे कई सारे जंगली जानवरों के जुन्ड थे और सभी जंगली जानवरों की आँखे चमक रहे थी तुम मेरा यकीन करो ये सभी बाते सची है और उस औरत के पैर नहीं थे वो औरत वो लाल सारी बाली चुड़े हावा में उड़ते वे जा रही थी वो इसके सारी हावा में लहरा आ रहे थे मैंने अपनी आँखों से देखा उस चुड़ेल को और मुझे पूरा यकीन है कि वो ही इंसानों को जान से मारती है वो यहां के जंगलों में जज़ ज़र रात के दस बज़े के बात ही निकलती है इसलिए मैं तुमसे कह रहा हूँ कि रात के दस बज़े के बात चाहे जो कुछ भी हो जाए तुम्हें इस कमरे से बाहर नहीं निकलना है मैं भी कभी नहीं निकलता खेर इस जंगल में सिर्फ यही एक डराने वाली बात नहीं है इसके अलाबा इस जंगल का एक राज और भी है हर शुकरवार की रात जब तुम्हें कमरे में सोगे तब तुम्हें बहुत ही बुरे-बुरे सपने आएंगे इतने बुरे सपने कि तुम्हें सपने में मौत का नूबभ होगा तुम यकिन मानो तुम्हारे सरीर पसीने से लदपत हो जाएंगे कभी कभार तो तुम्हें सपने में एक काले कपने में और एक छोटा बच्चा दिखेगा और कभी कभार तुम्हें एक बड़ा सा दलदल दिखेगा जिसमें तुम डूब रहे होगे यकिन मानो वो सपना बहुत ही भयानक होता है वो सपना सिर्फ तुम्हें दिखाई नहीं देगा बलकि यहां इस जंगल में जो भी सुक्रवार की रात रुखता है जो भी यहां सुक्रवार की रात सोता है उन्हें इसे सपने आते हैं यहां पे कई फोरेश्ट रेंजर, कई फोरेश्ट गाड तो यहां जंगल में रे चुक है उन्हें भी ये सपने आते हैं उसी काले कपड़े वाली औरत की सपने जिसके साथ एछोटा बच्चा होता है मैं समझ नहीं पा रहा कि आखिर हर सुकबार की राती हमेशे सपने क्यों आते हैं वो भी यहां रहने वाले सभी लोगों को उसी औरत का सपना आता है क्या राज है? आखिर कौन सा राज इस जंगल में दपने है? क्या ये जंगल सापित है? मैं आज तक भी समाझ नहीं पाया खेर ये तो होगे इस जंगल की दराने वाली बात अब तुम्हें यहां के कुछ जरूरी बात बताता हूं तुम्हें यहां पे ड्यूटी कैसे करनी है? तुम्हें हरोज दिन के लवल आठ बजे इस बड़े से टावार के उपर चल जाना है तुम्हें इसी टावार के उपर चल कर पूरे जंगलों पे नजर रखना है देखना है कि कहीं जंगलों में आग तो नहीं लग रही कहीं जंगलों में पेड़ों की कटाय तो नहीं हो रहा अगर तुम्हें इसी कोई समस्या दिखे तु तुम्हें उसे रोकना है अगर समस्या बड़ी हो तो तुम मुझे कॉल करके बता सकते हो मैं भी तुम्हारे साथ जाओंगा मेरा काम है कि मैं हाँ वो जो कच्ची सलक गुजर ही है न वो कच्ची सलक से थोड़ा दूर आगे जाने पे जिस तरफ से तुम आये थे जहां पे छोटे मोटे गाउं बसे हुए है वहीं पे जाकर जंगल में आने वाले लोगों पे निगरानी रखना क्योंकि यहां जंगलों में कई सारे गाउं के लोग आते हैं जो लक्णियों को काटकर अपने घर लेकर जाते है मैं उन्हें जंगल को काटने से मना करता हूँ मैं उन्हें पेडों को काटने से रोकता हूँ मेरा काम यही है तुम भी काम समझ चुके हो और अब चलो खाना खाने कर समय हो चुका है रात के लबग पूरे आठ बजने को है चलो इस टावर से नीचे उतरो तब मैं भी टावर से नीचे उतर आया और फिर हम चलते हुए कमरे में पहुचे हम खाना निकल कर खाने लगे तब समय मुझे कहने लगा दिखो भाई आचे तुम मुझे अपना दोस्त समझना अगर कोई भी परिशानी हो तो बे जीजक बोलना यहां कामकन में तुम्हें बहुत मजाने वाला है लेकिन बस वही एक परिशानी है जो मैं तुम्हें बता चुका हूँ वो चुड़ल जो लोगों को जान से माँ डालती है तुम्हें रात के 10 बजे के बाद इस कमरे से बाहर नहीं निकलना है हम दोनों खाना खाए तब से मुझे से कहने लगा सभी खिर्कियों को अच्छे से बंद कर लो वो परदे भी गिरा दो ताकि बाहर से मैं कोई देखना चके मैं भी सभी खिर्कियों को अच्छे से बंद कर परदे को गिरा कर अपने बेड़ पर जाकर सो गया वहाँ कमरे में दो बेड़े लगे वे थे और मैं अपने बेड़ पर जाकर सो गया सैंब्य अपने बेड़ पर जाकर सो गया लेकिन मुझे ने दिने आ रही थी मैं वहाँ 10 मिनाड तक कड़बाटे बदलता रहा सोने की कोशिस करता रहा लेकिन मुझे नी दिने आ रही थी इतनी जल्दी सोने की आदत थोली ना थी मैं अपने फोन को निकाला और फोन में पिक्चर देखने लगा मेरे फोन में कई सारी पिक्चर डाउनलोड थे क्योंकि यापे नेटवर्ग तो बहुत ही कम था ओनलाई मैं वीडियोज नहीं देख सकता था मैं अपने फोन में डाउनलोड हुए पिक्चर को देखने लगा और रात के लबग 11 बजे था मैं पिक्चर को देखता ही रहा और जब मैं रात के 11 बजे फोन को बन कर सोने की कोशिस कर रहा था तब मेरे कानों पे कई सारे भेडियों के रोने की आवाज परना शुरू हो गए थे सिर्फे भेडियों के रोने की आवाज ही नहीं थे और भी कई सारे जंगली जानवरों के आवाज थे जो जंगल के अंदर से आ रहे थे और कुछी दिर में मुझे निन्द आ गई मेरी आप खुली सुभे के लगवक साथ बजे के करीब मैंने देखा कि सेम पहले से ही जगा हुआ था वहां कमरे में खाना बना रहा था मैं भी उसके साथ खाना बनाने में उसकी मदद करने लगा कुछी दिर में खाना बन गया हम खाना खाये तब सेम उचे कहने लगा चलता हूँ ड्यूटी पे जाने का समय हो गया है गाउ के लोग जो जंगल में गुश गया होंगे वो लकणियों को काटने के लिए गुश गया होंगे और मुझे उन्हें रोकना है तुम भी जाओ उस बड़े से टावर के उपर चल जाओ जंगलों पे नजर रखो चलता हूँ इतना बोलते हूँ कमरे से बाहर निकल गया और मैं भी उस बड़े से टावर के उपर जाकर चल गया मैं होँआ जंगलों पे नजर रख रहा था जंगत जो आगे और भी ज़दा घना था मैं इस्टावर के उपर से साप शाप देख पा रहा था आगे बहुत सारे उंचे उंचे घने पेड़ थे हाला कि मेरे पीछे तरफ जिस तरफ चे मैं आया था उधर भी बहुत सारे पेड़ थे लेकिन उधर इतने घने पेड़ नहीं थे उसी तरफ सेम डूटी करने के लिए गया था और मेरे पीछे वाले जंगलों में ही गाउं के लोग लकड़ियां काटने के लिए आया करते हैं जैसा मुझे सेम बता रहा था और मैं इस टावर के उपर खड़ा जंगलों पे नजह रख रहा था इस गर से कुछी दुरी पर एक पहार था और मैं उस पहार पे देख रहा था पहार पे आग तो ने लगे यहाँ जंगलों में कहीशे दो ने उठ रहा मैं इसी तरह, पूरे दिन मैं पूरे दिन जंगलों पे नज़ा रखता रहा लेकिन हुआ इसा कुछ हुआ इन है तब साम के लगवग पांच बजे के करीब सैम वापा साचु का था और वो मुझे से कहने लगा आ जाओ टावर से नीचे उत्रो खाना बनाना है अब जंगलों पे कोई खत्रा नहीं है क्योंकि दिन के वक्त ही लोग जंगलों में लगणियां काटने के लिए आया करते हैं साम के वक्त लोग भी इस जंगल में आने से डरा करते हैं नीचे उत्रो फिर मैं भी टावर से नीचे आ गया और खाना बनाने लगा खाना बनाया और फिर कुछ दे तक इस्टावर के उपर चल कर हम बाते करते रहे फिर रात के लब आठ बजे के करीब हम अपने कमरे में आ गए खाना खाए और अपने बेट पर जाकर सो गए मुझे नीद नहीं आ रही थी और आज मैं फिर से फोन में पिक्चर देखने लगा लेकिन आज रात के ग्यारा बजे के करीब मुझे जंगली जानवरों के आवाज के साथ साथ मेरे कानों पे किसी के पायलों की गुंगरों की आवाज साब साब सुनाई पड़ रही थी मैं अपने फोन को बंद कर चुका था और मैं उस आवाज को गोर से सुनने लगा ये पायलों की आवाज कहां से आ रही है इस कमरे के आसपास कोई तो है जो अपने पाव में पायल को पहन कर गूम रही है यकिनन वो औरत ही होगी क्योंकि मर्द पायल तो नहीं पहनते हैं क्या मुझे देखना चाहिए किस कमरे के पास कौन है जो इतनी रात गए पायल को पहन कर गूम रही है मुझे कमरे से बाहर नहीं निकलना है लेकिन मैं खिड़की से जाकर तो देखी सकता हूँ न यहीं सोचकर मैं खिड़की के पास गया और उस परदे को हटा कर बाहर के और देखने लगा वो सीशा लगावा नहीं था और मैं बाहर के और जाकर देख रहा था बाहर मुझे कोई भी दिखाए नहीं पड़ रहा था लेकिन मेरे कानों पे वो पैलों की आवाज अभी पड़े जा रही थी मैं दूसरी खिर्की के पास गया और उसके भी परदे को हटा कर बाहर के और देखने लगा इसका भी सीशा लगावा नहीं था और मैं बाहर के और जागता हुआ देख रहा था बाहर मुझे कोई भी दिखाएने पड़ रहा था मैं अच्छे से देखा लेकिन हूँ बाहर बस वो सोलर पैनल की लैट जा रही थी जिसकी रोशनी में मैं बाहर के और देख पा रहा था फिर मैं चलते वे दूसरे दिबार के पास गया उसके भी परदे को हटाया और बाहर जाकर देखने लगा लेकिन बाहर मैंने बहुत ही अजीब चीज को देखा यहां इस कमरे से कुछी दूरी पर लाल सड़ी में मुझे कोई औरत दिखाए पड़ रही थी जो हवा में दो फुट ऊपर थी उसके पैर नहीं थे वो हवा में उड़ रही थी और उसके साड़ी के पल्लू हवा में लहरा रहे थे और तभी मैंने देखा उस औरत के पीछे पीछे कई सारे जंगली जानवर थे बाग, सियार, काला, तेंदुआ इसी तरह के कई सारे जंगली जानवर थे और सभी की आखे चमक रही थी वो लाल साड़ी वाली अवरत वो उस जानियों के पीछे सोकर कहीं उर्ती भी जा रही थी हवा में वो उर्ती भी कहीं जा रही थी और वो सारे जानवर उसके पीछे पीछे चले जा रहे थे मैं जट से खिर्के के पास नीचे बेठ गया और अपना सर थोड़ा सा उपर कर जाकर देखने लगा वो अवरत हवा में उड़ते हुए वो हवा में उड़ते हुए जंगल के अंदर की और चली गई थी और वो सारे जानवर भी उस लाल साड़ी वाली अवरत के पीछे पीछे जंगल के अंदर की और चले गए थे लेकिन मैं एक बात नहीं समझ पा रहा था उस अवरत के तो पैर ही नहीं थे वो अपने पैर में पायल बला कैसे पहन सकती है और वो चलते वे थोड़ी ना जा रही थी जिसके पायलो की आवाज मेरे कानों पे पढ़ सकती है यकिनन उस अवरत के अलावा यहां कोई और भी है जिसके पायलो की आवाज मेरे कानों पे पढ़ रही थी मैं इतना सोची रहा था कि तभी मेरे कानों पे फिर से पाइलों की आवाज पढ़ना शुरू हो गए अब मैं फिर से दूसरे खिर्के के पास गया और मैं उस खिर्के को भी खोल बाहर के और जाकर देखने लगा लेकिन उहां भी मुझे कोई दिखाई नहीं पढ़ रहा था मैंसे ही चारों दिवारों पे लगाए गए खिर्के को खोल बाहर के और जाकर देख लिया था लेकिन मुझे कोई दिखाई नहीं पढ़ा था पस वही लाल साडी वाली अवरत थी जो जंगल के अंदर गई थी लेकिन उसके पाइलों की आवाज मेरे कानों पे नहीं पढ़ रही थी मैंसे ही कुछी दिख तक किल्कियों पे जाकर बाहर के ओ जाकर देखता रहा लेकिन मुझे कोई दिखाई नहीं पढ़ा और अब वो पाइलों की आवाज भी आना बंद हो गई थी तब मैं अपने बेट पर जाकर सो गया मैं किल्कियों को बंद कर चुका था और मैं अपने बेट पर जाकर सो गया मैं शोते वक्त ही यह सोच रहा था कि वो लाल शाडी वाली और वो कौन थी यकिनन वो चुवल होगी क्योंकि इंसानों के तो पहर होते हैं लेकिन वो जंगली जानबर उसके पीछे पीछे क्यों चल रहे थे क्या जंगली जानबर बहुत प्रियतों के दोस्त होते हैं मैं इसा ही सोचते सोचते सो गया और सुबह होई शुबह के वक्त अं फटपट खाना बनाये, खाना खाये, और अपने अपने डूटी पे चले गए, सेम भी अपने डूटी पे चला गया था, और मैं भी इस बड़ी से टावर के उपर चल गया था, जंगलों पर नजा रखने लगा, लेकिन मैं आज पूरे दिन उसी लाल वली वले उरत के बारे में सोचता रहा, साम हो गई, और साम के लगवग 5 बजे के करीब, सैम अपनी डूठी से वापस आ चुका था, फिर मैं भी उस बड़े से टाबर से नीचे आ गया, और अपने कमरे में पहुच गया, खाना बनाया, खाना खाया, और मैं सैम को वो सारी ब अब परावने सपने हमें आएंगे, आज के दिन ही, तुम जब सोगे, तब तुमें भी, वो तरावने डरावने सपने आएंगे, बहुत ही बुरे सपने होते हैं वो, सैम उससे शक्र कह人े लगा, अगर इसी बातें तो मैं अज सोंगा है इन्हें, मैं अज पूरी रच जग क्या होता है जैसे रात के 12 बजे के करीब चंगल में अलगी मधोसी छा जाती है एक अलगी परकार की शुगन छा जाती है जो तुम्हें सपनों की दुनिया में लेकर जाती है एक धरावने सपनों की दुनिया में आज तुम्हें भी पता चली जाएगा जब तुम सोगे तब भी वो डराबने डराबने सपने आएंगे सैम इतना बोलते हुँ अपने बेट पर लेट गया और मैं भी बेट पर लेट फोन में पिक्चर देखने लगा मैं सोच रहा था किया सच में आज जब मैं सोंगा तो मुझे वो सपने आएंगे मैं रात के लगभग 11 बजे तक पिक् मैं अपने बेट पर से उत्रा और उसे जाकर जगाने लगा मैं उसके सरीर को हिला रहा था उसे जगाने की कोशिस कर रहा था लेकिन उसकी आँखें जैसे खुली नेरी थी वो सपने से बाहर आही नहीं पा रहा था वो बार बार अपने हाथ पा मार रहा था और चिलाते वे के रहा था छोड़ दो मुझे जाने दो मैंने तुम्हारा कुछ ने बिगाड़ा है तो मुझे परिशान क्यूं करे ही हो मुझे जाने दो वो अपना हाथ पा मारत वे इसा के रहा था और मैं उसे हिलाते वे जगाने की कोशिस कर रहा था लेकिन वो जगने का नामी नहीं ले था लेकिन तभी रात के लवग बारा बजे के करीब जैसे मुझे भी बहुत तेज निंदाना शुरू हो गई थी मेरी आखे भी बंद होना शुरू हो गई थी और मैं अब जमिन पर ही गिरने वाला था लेकिन मैं किसी तरह से चलते हुए अपने बेट तक गया और मैं जैसे अपने बेट पर लेठा मेरी आख लग गई मेरी आख लगते ही मैं जंगलों में पहुँच गया था ये जंगल का घना वाला इलाका था जहां पेड इतने घने थे इतने उचे घने पेड थे जहां चांद के रोशने थोड़ा सा भी चिटक कर यहां जमिन पर नहीं पड़ था उस बच्चे की उमर लगवग 12 साल की होगी और वहीं उस अवरत और बच्चे को घयर कर पांच लोग खड़े थे ये पांच लोग देखने में लगवग मेरे ही उमर के लग रहे थे और तब मैंने देखा वहां उस अवरत से कुछी दूरी पर जमिन पे पांच टेंट बने हुए थे ये पांच टेंट केंपिंग टेंट थे और मैं उसे देखते ही समझ गया ये पांच लोग यकिनन यहां जंगलों में केंपिंग का निकला आये होंगे और ये और वरत भी इसके साथ ही होगी वहां उनके बिच बहस चल रही थी मैं उनकी आवाज नहीं सुन रखे थे वो पांच लोग अपने हाथ को पीछे कर रखे थे जिस बज़े से मैं उनके हाथ में चाकू नहीं देख पाया था लेकिन वो पहले से ही अपने हाथ में चाकू पकल रखे थे और वो अपने हाथों से उस औरत में चाकू उसे बाहर करने लगा था पांचो के पां में टांग रखा था मैं अपने गन निकाला और एक बंदे को पर तान कर उससे कहने लगा देखो तुम इस वरत को मार कर अच्छा नहीं किये हो मैं तुम लोगों को जेल की हवा खिलवाऊंगा मैं ये सारी बाते पुलिस वाले को बताऊंगा और फिर देखना तुम लोगों क फासी होगी फासी मैं ऐसा वहां के पांचो लड़कों से कह रहा था लेकिन उन्हें जैसे मेरी बातों का कोई असर ही नहीं हो रहा था वो मेरे ओपर ध्यान ही नहीं दे रहे थे वो सवरत और बच्छी की लास को जो हाँ जमिन पे गिरे वे थे उसके पेर को पकल कर घसी इ फासी की सजा होगी लेकिन उन्हें जैसे मेरी बातों का कोई सरी नहीं हो रहा था वो जैसे मेरी बातों पर ध्यान ही नहीं दे रहे थे वो उस और बच्छी की लास को घसीटता हुआ जमिन पे घसीटता हुआ एक बरी से दलदल के पास लेकर आ गए थे और वो उस बच्छ गाड को किसी को मारने का दिकार नहीं होता मैं उस पर गोलिया नहीं चला सकता था मैं क्या करता मैं बस अपने जगे पर खड़ा उस पांचो लड़कों को देख रहा था वो पांचो लड़के लाश को से दलदल में फेक जंगल के बाहर की और निकलने लगे थे लेकिन वो बचकर कहां जाने वाले थे अगर आप कोई गलत काम करते हो तो आपको सजावी भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए वो पांचु लड़के जंगल की बाहर की और जा रहे थे और तम मैंने देखा उस दलदल से काले रंग के कई सारे पंजे निकले थे ये इनसानी हाथों के पंजे थे लंबे लंबे पंजे जो लगातार उस दलदल से बाहर की और निकले जा रहे थे ये टोटल चार इनसानी हाथ थे काले रंग के दिखने वाले इनसानी हाथों के पंजे और वो लागातार लंबे होते जा रहे थे वो पांचों लड़के जंगल के बाहर के और बढ़ते वे जा रहे थे और ये निशाने हाथों का पंजा लंबा होता हुआ पीछे से उसके पास गया और उसके पैरों को पकड़ कर उसे खिचता हुआ यहाँ दलदल में लेकर आ गया उसे दलदल में समा चुका था, वो ललके तलब रहे थे, वो चारों ललके तलब रहे थे और मैं भी अपने जगे पर ख़ड़ा ओकर देखता रहा, मैं भी खुश था जैसा इन्होंने किया है इन्हें भारना तो पड़े गा ही वो चालों ललके तरप रहे थे और देखते ही देखते वो दलदल में समा गए बस अब एक ललका बच चुका था जो भागता हुआ जंगल की बाहर की और निकल रहा था वो बहुत ज़दा घबरा चुका था और वो जंगल के बाहर की और लगातार भाग रहा था लेकिन तभी फिर से एक इन्होंने हाथ का पंजा निकला और उसके पैरों को पकल कर खीचता हुआ यहाँ दलदल में लेकर आ गया वो भी बहुत ज़दा तरप रहा था और देखते देखते उसकी भी मौथ हो गए वो भी दलदल में समा गया अब मैं हुआपे सिर्पा के लबा चा था और मुझे काफी डर लगना शुरू हो गया था कहीं यह इंसानी पंजा मुझे भी कुछ नुकसान न पहुचाए नहीं नहीं मैंने इसका कुछ थोड़ी न भी गाड़ा है यह मुझे चू नुकसान पहुचाएगा मैं अपने उस बड़े से लंबे गन को फिर से पीठ में टांक चुका था और जंडल के बाहर के और निकलने लगा लेकिन तभी किसी ने मेरे पेर को पकड़ दिया था मेरे कदम आगे नहीं पड़ दे थे और जब मैं अपने सर को पीछे गुमा कर देखा यह वही काला सा दिखने वाले इंसानी पंजा था जिसने मेरे पेर को पकड़ा हुआ था और वो मुझे दलदल की ओर खिचने लगा मैं जेमिन पे गिर चुका था और वो इंसानी पंजा मुझे लगातार खीचता हुआ दलदल में लेकर आ गया था मैं लगातार दलदल में समाई जा रहा था मेरी सांसे बंद हो गई थी मेरा दम घूतने लगा था और देखते ही देखते मैं पूरी तरह दलदल में समा गया और तभी मेरी आख खुली सुबह के चार बज़रे थे सैं भी अपने बेट पर उठकर बैठा हुआ था उसका सरीर पूरे पसीने से लटपत था और मेरा भी सर्ट पसीने से भीग चुका था तब सैं मुझे कहने देखा तब मैं भी उसे अपनी सारी बात बताने लगा कि मैं सपने में क्या देखा वो भी मुझे अपनी सारी बाते बताया कि उसने सपने पे लग गये, संभी अपने डूटी पे चला गया था, मैं भी उस बड़े से टावर के उपर चड़ गया, और आज मैं पूरे दिन उसी सपने के बारे में सोचता रहा, क्या आखिर वो सपना हमें कुछ तो कहना चाहती है, हमें कुछ तो दिखाना चाहती है, यकिन ये जंगल से गायब कैसे होते हैं, मैं इसे पूरे दिन टावर के उपर ख़़ा सोचता रहा, और साम के लगए पांच बजे के करीब, संभी अपने डूटी से वापस आ चुका था, वो मुझ से कहने लगा, आ जाओ, नीचे आ जाओ, हमें खाना बनाना है, मैं भी उस बड़े से साम को गायब कर रहा है, तब सेम का कहना था, ऐसी गलती कभी मत करना बच्चे, देखो, मैं तुमसे ज़्यादा सीनियर हूँ, मेरी उम्र तुमसे ज़्यादा है, मैं तुमसे कई साल पहले से या इस जंगल में काम कर रहा हूँ, और मैं अपनी एक्सपिरियंस से कह रहा तो तुम जान से जाओगी, तुम्हारी मौत हो जाएगी, ऐसी गलती कभी मत करना, अगर तुम्हे अपनी जान से प्यार है, तो इसी गलती कभी मत करना, रात के वक्त इस कमरे से कभी बाहर मत निकलना, सैमुल से इसा कह रहा था, और मैं भी उसे कहने लगा, अच्छा ठीक मैं इस कमरे से बाहर नहीं निकलूगा फिर हम उस टावर से निचा गए और हम खाना खाए सै मुझे सोते वक्त भी समझा रहा था देखो तुम कमरे से बाहर मत निकल जाना मैं तुम्हें समझा रहा हूँ ऐसी गलती मत करना मैं बहुत ज़्यादा ठक जाता हूँ डोटी करने के कारण मैं बहुत ज़्यादा ठक जाता हूँ जिस कारण मेरी आख रात के वक्त नहीं खुलती है कही तुम रात के वक्त इस कमरे से बाहर मत निकल जाना वो इतना बोलते वे सो गया और मैं भी आपने बेट पर लेटा पिक्चर देखने लगा फिर रात के लवाग 11 बजे के करीब वो पाईलों की आवाज मुझे सुनाई देना शुरू हो गई थी फिर से मेरे काउनों पे किसी औरत के पाईलों के गुंगरों की आवाज साफ साफ मेरे काउनों पे पढ़ने लगी थी और मैं अपने बेट पर उठकर बेट गया आज मैं खिलकियों को खोल कर बाहर जाक कर नहीं देखना चाता था क्योंकि मुझे पता था बाहर मुझे कुछ दिखाए नहीं देने वाला अगर मुझे इस जंगल के रेश को सुल जाना है तो मुझे इस कमरे से बाहर निकलना ही होगा मैं बेट पर से निचोतरा और अपने कंदे में उस लंबी सी गन को टांग कमरे के दरवाजे को खोल कमरे से बाहर आ गया कमरे के बाहर सोलर पेनल की लाइट जल रही थी और तभी मैंने देखा वहाँ उस कमरे से कुछी दूरी पे एक काले कपले में कोई अवरत खड़ी थी उसके साथ एक छोटा बच्चा भी था और उन्होंने अपना पीठ मेरी ओर कर रखा था मैं चलते उसके पास जाने लगा मैं उससे बाते करना चाता था कि आखिर कौन है वो और वो अपने बच्चे के साथ इतनी रात गये जंगल में क्या करने आया करती है उसे जंगली जानवरों से डर नहीं लगता या फिर यहां के बहुत प्रेवतों से डर नहीं लगता मैं यहीं सोचते हो इसकी ओर बढ़े जा रहा था और वो अवरत भी मेरी कदमों की आवाज सुन आगे की ओर बढ़ने लगी थी उसका बच्चा भी उसके साथ साथ ही चल रहा था मेरे मन में एक डर भी था कि कहीं यह औरत वही तो नहीं जो सपने में आया करती है जो कल मेरे सपने में आई थी उसके साथ भी तो एक चोटा बच्चा था और इस औरत के साथ भी एक चोटा बच्चा है उसने भी काले रंग के कपड़े को पहन रखी थी और इसने भी काले रंगे साड़ी को पहन रखी है हो ना हो इस औरत का उस सपने के साथ कुछ ना कुछ connection तो जरूर है मैं भी अब दबे दबे पाऊं उस औरत के पीछे पीछे चलने लगा औरत जंगल के घने वाले इलाके की और बड़े जा रही थी मैं भी उस औरत के पीछे पीछे चलता गया कुछी दिर में मैं एक 20 जिगे पे पहुंचाया था जहां बहुत थी उचे घने पेड़ थे आस्मान में चान निकले हुए थे लेकिन चान के रोशनी थोड़ा सा भी चिटक कर यहां जमीन पे नहीं पड़ दी थी मैं उस औरत को देख रहा था वो औरत बड़त वे जंगल के और भी घने वाले इलाके के और बड़े जा रही थी मैं भी उसके पीछे पीछे चलता गया और तब मुझे ऐसा लगने लगा कि यह जगे मुझे जानी पेचानी सी लग रही है मैंने स्यादि से सपने में देखा था कल जो मुझे सपना आया था उसी सपने में तुम इस जगे को देखा था यकिनन ये औरत वही है सपने वाली औरत है यकिनन ये भी कोई भूत प्रेत होगी ये बच्चा भी कोई भूत प्रेत होगा मुझे थोड़ा सा अबदान रेना होगा क्या मुझे इसे बाते करूँ या फिर मैं यह से वापस लोट जाओ नहीं नहीं अब जंगल के अंदर तक आही चुका हूँ तो मैं इस रहेश को सुलजा करी जाओंगा मैं उस औरत की और पड़े जा रहा था और तभी मैं उस जगे पर पहुँचाया था जहाँ एक बड़ा सा दलदल बनावा था एक बड़ा सा गड़ा था जिसके अंदर दलदल था मैं ये नजारा देखते ही समझ गया कि ये सपने वाली ही जगे है लेकिन ये मुझे दिखाना क्या चाती है ये औरत मुझे क्या बताना चाती है मैं वहाँ दलदल के इस ओर ख़़ा था और वो औरत दलदल के उस ओर जाकर ख़़ा हो गई थी वो भी अपना पीट मेरी ओर गुमा रखी थी उसका बच्चा भी उसके साथ ही था मैं उसे आवाज लगाते हैं यो कहने लगा कौन है आप और आप यहां इतनी रात के जंगलों में क्या कर रही है देखे मुझे पता है कि आप ये बात पहले से ही जानती थी कि मैं आपका पीछा कर रहा हूँ लेकिन इसके बाब दुभी आप जान बुचकर जंगल के अंदर की ओर पड़े चा रही है बताएए आप यहां जंगलों में क्या कर रही है मेरे इतना केते ही वहां जंगलों में कजीब सी हसी गुझ पड़ी ये हसी उसी उसी औरत की थी बहुत ही भायानक हसी थी उसकी और मैं उस औरत की ओर देख रहा था तब वो हसते विए मेरी ओर पल्टी थी उसका बच्चा भी मेरी ओर पल्टा था और मैं उसके चेहरे को देख इतना ज़्यदा घबरा गया कि मैं आपको बयान ही कर सकता वो सवरत का चेहरा और उसके बच्चे का चेहरा पूरी तरह से सफेद था उसकी लाल-लाल सुर्ख आँखे जो देखने में बहुत ज़िदा भयानक लग रही थी और वो हास्ते वो मुझे कहने लगी तुम्हें पर अपनी मौद को बुलावा देने के लिए हो तुम्हें क्या लगता है कि तुम मेरा पिछा करे थे नहीं मैं तुम्हें या पर लेकर आई हूँ तुम्हें मारने के लिए तुम्हें या पर लेकर आई हूँ और तुम्हें इसी दलदल में मारूंगी बेटा क्या तुसका खुन पिना चाहेगा वो अपने बच्चे से सके रही थी और तब उसका बच्चा जोर जोर से कुदकने लगा था वो हस्ते वे कहने लगा हाँ हाँ मैं इसका कून पीऊंगा मैं इसका कून पीऊंगा वो उचल रहा था और वो उस औरत से सके रहा था तब वो औरत भी ऐस्ते होई कहने लगी, फिर जा छलांगे मारकर इसके कंदे पर कुद पर और अपना दात गला दे इसके कंदे में, औरत अपने बच्चे से इतना बोली ही थी, कि तब ही वो बच्चा छलांगे मारकर उस दलदल को फांद कर मेरे कंदों पे चड़ाया था, और वो अपना दात मेरे गले में गड़ाना चाता था। मैं अपने खाथ से उस बच्छे के गरदन को पकड़ लिया था और उसे अपने से दूर कर दिया था। लेकिन वो बच्चा अब भी अपने गर्दन को लंबा किये, मेरे गले में अपने दाथ गराना चाता था, मैं उसे एक जटके से, बस एक जटके से काफे दूर फेका था, वो बच्चा काफे दूर जाकर गिरा था, और वो फिर से छलांगे मार कर मेरे दूसरे कंदे पे चलाय वो फिर से अपना दात मेरे गले में गलाने की कोशिश कर रहा था लेकिन मैं फिर से उसे गर्दन से पकला और उसे अपने से दूर फेका और तभी उस दलदल से निकला था वो सैतानी पंजा, इनसाने काले सैतानी पंजा वो मेरे पेर को पकल लिया था और वो मुझे दलदल की और खीचने लगा लेकिन वो बच्चा कहरा था नहीं मा, मुझे इसके खून को पी ना है इसे दलदल में मत ले जाओ वो बच्चा इतना बोलाई था कि तभी वो पंजा भी मुझे उस दल्दल में खीचना बंद कर चुका था वो अभी मेरे पेल को पकड़ा वो था लेकिन वो मुझे दल्दल में नहीं खीच रहा था तभी वो बच्चा फिर से किसी बंदर की तरह छलांगे मारत हुए आया और वो मेरे छाती पे चल कर बेठ गया वो अपना दात फिर से मेरे गले में गलाना चाता था और मैं अपने हाथ से अपने हाथ से उस बच्चे के गर्दन को पकड़ लिया वो बच्चा बार बार लगातार अपने दातों को मेरे गले में गलाना चाता था लेकिन मैं फिर से उसे गर्दन से पकड़े दूर फेका था वो बच्चा दूर जाकर गिरा था और फिर से वो सेतानी पंजा मुझे दलदल में खीचना शुर हो गया वो अवड़त जो हाँ दलदल की उस पार खड़ी थी वो मेरी और लगातार घूरे जारी थी और वो काली रंग का इंसानि सैतानी पंजा मुझे लगातार दलदल की और खीचे जा रहा था तभी मैं अपने चाकू को निकाला मैं हमेशा अपने पेर के पास अपने जूते के पास एक चाकू रखा करता हूँ और मैं वो चाकू निकाला और उस सैतानी पंजे पे दे मारा उस इंसानी सैतानी पंजे पे मेरे उस तेरधार चाकू के बाहर होते ही वो पंजा कट चुका था और वो हाथ उस सैतानी पंजे का हाथ खिचता हुआ दलदल में समा चुका था लेकिन उसका पंजा अभी मेरे पेर को काफी कसकर पकड़ा हुआ था मैं उस पंजे को पकड़ अपने पेर से छुड़ाया और जमिन पे उटकर खड़ा हो गया तभी वो औरत वो काले कपड़े वाली औरत अचानक से मेरे सामने अकर खड़ी हो गए उसकी लाल-लाल सुर खाके जो मुझे लगातार घूरे जा रही थी तभी वो अचानक से अपने हाथों से मेरे गर्दन को पकड़ चुकी थी और वो हस्ते में कहने लगी तुम बार बर मेरे बच्चे के गर्दन को पकड़ रहते न अब छुड़ा अब छुड़ा कर देखाओ अपने गर्दन से मेरे साथ को वो औरत मुझे ऐसा कह रही थी और मुझे सांसे लेने में बहुत ही ज़्यदा तकलिफ होने लगी थी वो वरत मेरे गर्दन को दवा रखी थी और मेरा दम गुट रहा था मैं उसके हाथ को पकल अपने गर्दन से उसके हाथ को छोलाने की कोशिश करा था लेकिन उस अवरत की पकल बहुत ही मजबूत थी वो मेरे गर्दन को छोलने का नाम ही नहीं ले रही थी मैं क्या करता मेरे हाथ में वो तेजधर चाकू था मैं वो चाकू उस औरत के गरदन पे दे मारा मेरे चाकू लगते ही वो औरत काफी तेज तेजहासने लगी थी मैं हैरान था इस औरत के गरदन से तो खून निकलना चाहिए लेकिन उसके गदन से खून का एक भी बूंद बाहर ने या रहा था उसके गदन में चाकु लगने की बज़े से बड़ा सा कट बन चुका था लगवख लगवख उसका आधा गदन कट चुका था लेकिन उसके उस कट में सिर्फ सफेद रंग के मांस मुझे दिखाई पड़ रहे थे उसके गर्दन से खून का एक भी बुन बाहर नहीं आ रहा था और मैं हैरान था और अथा से जा रही थी और वो हस्ते वे कहने लगे आरे बेवकुप मैं पहले मर चुकी हूँ तुम मुझे क्या मारोगे लेकिन अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी तुम्हारा दम मैं घोट कर ही रहूँगी वो भौती कशके मेरे गर्दन को दबा रखी थी मेरे गले को दबा रखी थी और अब मेरी आखें उपर नीचे होना शुरूँगे मेरे दम घोटने लगे थे मुझे ऐसा लगने लगा था कि अब मेरे प्राह अलग से बाहर निकलने को है कि तभी पता नहीं अचानक से क्या हुआ वो अवरत जमिन पे गिर चुकी थी ऐसा लगा था कि जैसे मेरे पीछे से किसी ने उसे धका दिया है मेरे पीछे से किसी ने उसके चेरे पे मुख का मारा है और वो जमिन पे गिर पड़ी है मैं पीछे पलट कर देखा मेरे सामने लाल साड़ी में कोई अवरत खड़ी थी इसकी आँखे भी लाल लाल चमक रही थी इसके हाथों में नाखुन बहुत ही बड़े बड़े थे और इसके पैर नहीं थे ये हवा में दो फुट उपर उड़ रही थी और उसे देखते में पहचान गया ये वही ओरत है जिसे मैंने उस दिन खिड़की से जाकर बाहर देखा था ये वही ओरत है जो हाँ मेरे कमरे के आसपास गूम रही थी लेकिन क्या ये भी मुझे यहाँ पर नुक्सान पहुचाने के लिए आई है नहीं नहीं ये शैर मुझे नुक्सान नहीं पहुचाना चाहती अगर ऐसा होता तो ये मुझे उस काले कपड़े वाली प्रेतनी से क्यूं बचाती मैं पीछे पलाट कर देखा था वहाँ वो जो जमिन पर प्रेतनी गिरिवी थी काले कपड़े वाली भूत नहीं वो जमिन पर उठ खड़ी वी थी और वो काफी रप्ता से भाग तो ये दलदल में समा चुकी थी वो दलदल के अंदर गुच चुकी थी उसका बच्चा भी जमिन पर शुठा और वो भी भाग तवा दलदल में समा चुका था दलदल के अंदर गुच चुका था तब मैं उस लाल साड़ी वाली औरोट से कहने लगा कौन है आप? आपने मुझे बचाया है आपका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन आप है कौन? मैं उस औरोट को देख रहा था वो बहुत यह ज़्यदा सुन्दर लग रही थी उसके चहरे पर एक तेज था बहले ही उसके आँग चमक रहे थे उसके नाखुन बड़े बड़े थे लेकिन वो देखने में बहुत ही ज़्यदा सुन्दर लग रही थी उसके सारी का पल्लू पीछे हवा में लेरा रहे थे और तब ही मेरी नेजर पड़ी पीछे वहाँ पीछे कई सारे जंगली जानवरों का जुन्द था उन सभी जानवरों की आँखे चमक रहे थी और तब मैंने देखा उस औरत का चेहरा लाल सारी वाली औरत का चेहरा बदलना शुरू हो गया था उसके आकार बदलना शुरू हो गय थे और वो देखते ही देखते एक बेहद सुन्दर लड़की के रूप में बदल चुकी थी उसके पैरा चुके थे उसकी लालालाखें वो अब चमकना बंद हो चुकी थी और तब वो मुझे कहने लगी देखो मैं एक यक्षिनी हूँ तो मुझे जंगल की देवी भी मान सकते हो मेरा काम है जंगलों की रक्षा करना जो जंगल की रक्षा करते हैं उनकी रक्षा करना इसी करण मैंने तुम्हें बचाया है तुम्हें एक फोरेष्ट गार्ड होना फोरिस्ट गार का काम होता है जंगलों की रक्षा करना तुम्हें जंगलों की रक्षा करते हो मैं भी जंगलों की रक्षा करते हूं इसलिए मैंने तुम्हें बचाया है तब मैं भी कहने लगा यक्षिन्या भी तो भूत प्रेथी होते हैं न के तुम मेरा बार में कुछ नुकसान तो नहीं पहुचाओगी, अभी तो उस प्रेतनी को भगा चुकी हो, लेकिन तुम मेरा बार में कुछ नुकसान तो नहीं पहुचाओगी, तब उसका कहना था, देखो पहली बात तो ये, यक्षिन या भूत प्रेत नहीं होती, भूत प मुझे ये बता सकती हो कि वो औरत कौन थी और वो लोगों को क्यों मारा करती है तब उसका कहना था देखो वो एक औरत की आत्मा थी वो औरत यहीं के पास के गाउं में राकती थी उसने भाग कर साद ही किया था लब्मेरिद किया था कुछी दिन बाद उसके एक बच्चे हो गए उसका बच्चा कुछी दिनों तक बला बला और कुछी दिन बाद ही उसके पिता जी की मौत हो गए उस औरत के पती की मौत सड़क दुरगटना में हुई थी और उसके बाद उसे सहारा देने वाला कोई नहीं था बहुत मुश्किल से वो अपने पेट को भर पाती थी लेकिन कहते हैं न कि इंसानी दुनिया बहुत है ज़्यदा कुरूर है वो कभी भी गरीबों का मजाग और उसका फाइदा उठाने में पीछे नहीं हरते उस औरत के साथ में कुछ ऐसा होने लगा था तब उस दुनिया को छोड यहां जंगलों में रहने के लिए चली आए थी वो यहां पेलों से तोड़ फल को खाती और अपने बच्चों को भी खिलाती इसी तरह वो अपना जीवन जापन कर रही थी किसी तरह से अपना जीवन बिता रही थी लेकिन एक दिन इस जंगल में पांच लोग पांच लोग केंपिंग करने के लिए थे और उनकी बुरी निगाहे बैचारी उस औरत पे पड़ गए वो उस औरत का फाइदा उठाना चाहते थे उनके भी छाता पाई होना शुरू हो गई और फिर उन पांचों ने मिलकर वो उस औरत और उसके बच्चे को जान से माढ डाला और फिर उसकी लास यहीं इस दलदल में दफना दिया उसकी ही आत्मा है जो यहां जंगल में आने वाले सभी लोगों को लगवववख सभी लोगों को जान से माढ डालती है दिलाने का कोई उपाए नहीं है तो उसका कहना था हाँ एक उपाए है अगर उस दल्दल से उस ओरत और उसके बच्चे को सरीर को निकाल उसका दास संकार कर दिया जाए तो उस ओरत की आत्मा को और उसके बच्चे की आत्मा को संती मिल जाएगी तब मैं भी केने लगा क्या तुम मेरे सका में मदद कर सकती हो तो उसका केना था ठीक है कर देती हूँ क्योंकि वो औरत बुरी आत्मा है वो अच्छे इंसानों को भी मारा करती है वो अपना बदला पहले ले चुकी है उसके बावजुद भी वो इन्सानों को मारा करती है इसलिए मैं तुम्हारे स्कामे मदद कर रही हूँ वो इतना बोलते हुँ अपने आखों को बंद कर चुकी थी और वो अपने उंगलियां घुमाने लगी उसकी उंगली में रोशनी चमकी और तभी मेरे सामने दो लास वाँ जिमिन पर आ चुके थे इन दोनों लासों की मांच लवववख सर चुके थे और तब वो यक्षनी मुझे से कहने लगी यही दोनों लास है ये दोनों लास उसी औरत और उसके बच्चे की है इसका दास अंसकार करो इसके दास अंसकार करते ही इसकी आत्मा हमेशा मैसे कलिए मुक्त हो जाएगी तब मैं भी किने लगा अच्छा ठीक है मैं लकड़ियों को कटा करता हूँ तब उस यक्षिने का कहना था अरे मैं किये देती हूँ न मैं यहाँ पर दो चिता बना देती हूँ तुम इस चिता पे इन दोनों लास को लिटा देना तब मैं भी किने लगा ठीक है बना दो वो फिर से अपने आखे बंद कर चुकी थी और वो अपने उंगलिया गुमाने लगी तब ही महां मेरे सामने लकडियों के दो चिता बन चुके थे और मैं भी उस लास को उठा कर उन दोनों चिता पे रख चुका था तब वो फिर से मुझे एक मसाल देते विए कहने लगी येलो मसाल इस मसाल से तुम इस चिता में आग लगा दो मैं भी उस मसाल को अपने हाथ में पकल चुका था और मैं अब उस चिता में आग लगा नहीं वाला था कि तभी मेरी नजर पड़ी वही दलदल के उसोर दलदल के उसोर वही औरत और उसका बच्चा ख़़ा था और उसकी आँखों से आशु निकल दे थे वो दोनों रो रहे थे और उसकी आँखों से निकलते हुए आशु साब बया करे थे कि वो दोनों कितने ज़्यादा दुखी थे तभी वो यक्षी ने मुझे कहने लगी चिता में आग लगा जो होना था वो हो चुका है मैं भी चिता में आग लगा थिया चिता धूदू करके जलने लगी और देखते ही देखते उस औरत की आत्मा और उस बच्चे की आत्मा आवा में कहीं गायव हो गए तब यक्षी ने कहने लगी उन दोनों की आत्मा को मुप्ती मिल चुकी है और अब सभी को लगेगा कि जंगल से खतरा टल चुका है लेकिन जंगल से खत्रा नहीं टला है जंगल में अब भी खत्रा है जो भी जंगल को नुक्सान पोचाएगा उसे मैं नुक्सान पोचाऊंगी वो इतना बोलते हुए वहाँ से गाय हो गई और अब मैं भी चलता हुआ अपने कमरे में पोचा रात के लबग चार बजने को थे मैंने देखा कि वहाँ सेम अपने बेट पर सो रहा था मैं भी कमरे के दरबाजे को बनकर बेट पर जाकर सो गया सुबह हुई और सुबह के वक्त हम खाना खाकर फिर से अपने अपने डूटी पर चले गया था मैं भी इस बड़े से टावर के उपर चल गया था और मैं वहाँ टावर के उपर ख़़ा सोच रहा था क्या मैं कलवाली घटना सेम को बता दूँ कि इस जंगल से खत्रा टल चुका है नहीं नहीं उसने तो इस जंगल में वो लाल साली वाली औरत को देखा था ना उस यक्षिनी को देखा था लेकिन वो यक्षिनी अब भी तो इस जंगल में है नहीं मैं उसे ये बात नहीं बताने वाला फिर इसी तरह से समय भी था सुक्रवार की रात आई लेकिन आज हमें वो बुरे सपने नहीं आये थे तब सुभे के वक्त सेम उचे कहने लगा जार आज हमें वो बुरे सपने नहीं आये तुम्हें आये क्या? तब मैं भी उसे कहने लगा नहीं, हमें भी वो बुरे सपने नहीं आये तब सेम का कहना था लगता है कि सैद इस जंगल का साब खत्म हो चुका है तब मैं भी उसे कहने लगा हाँ हो गया होगा फिर हम खाना खा का ड्यूटी पे चले गए और आज भी मैं या फोरेस्ट गार्ड की नोकरी कर रहा हूं लेकिन अब कभी-कभी वो यक्षनी मुझसे मिलने के लिए आया करती है मुझे अच्छी-अच्छी कहानियों सुनाया करती है पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या आप उस यक्षनी दोरा सुनाएगे कहानियों को सुनना चाहेंगे अगर आप सुनना चाहते हैं तो आप हमें ये बात कमेंट में बताना ना भूले